Hello students, welcome to Adl Pharmacy YouTube channel. दोस्तों, अगर आप फार्मेसी स्टूडेंट्स हो और आपने हॉस्पिटल ट्रेनिंग पूरी कर ली है या फिर आपकी हॉस्पिटल ट्रेनिंग पूरी होने वाली है, तो आप फार्मासिस्ट के लिए रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे या बिना मार्कशीट के भी आप कैसे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, रजिस्ट्रेशन आपको कैसे कैसे करना होगा और आपको इसके आगे आगे की क्या क्या प्रोसेसिंग है, आपको इसके बारे में पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आपने हमारे YouTube channel Adl Pharmacy को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे YouTube channel Adl Pharmacy को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि हमारे YouTube channel पर समय-समय पर फार्मेसी से रिलेटेड वीडियो अपलोड होती रहती हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपकी हॉस्पिटल ट्रेनिंग पूरी हो चुकी है या फिर होने वाली है तो आप ट्रेनिंग के बाद अपना रजिस्ट्रेशन कैसे कराएंगे। देखिए, अगर आप फार्मेसी एक्ट 1948 के तहत अपना फार्मासिस्ट का रजिस्ट्रेशन कराते हैं तो इसके लिए आपको अपने D pharma first year and second year की आपको ओरिजिनल मार्कशीट की जरूरत पड़ेगी। बिना ओरिजिनल मार्कशीट के आप रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते। अब बहुत से स्टूडेंट्स का कमेंट्स आ रहा था कि सर मार्कशीट कब तक हमें कॉलेज से प्रोवाइड करा दी जाएगी। तो आपको बता दूं कि स्क्रूटनी और रिवॉल्यूशन की कॉपी चेक हो रही है, इसलिए मार्कशीट को अपडेट होने में टाइम लग रहा है। जैसे ही स्क्रूटनी और रिवॉल्यूशन की कॉपियां चेक हो जाएंगी, then इसके बाद उनका जो है अपडेट कर दिया जाएगा रिजल्ट। उसके बाद ही आपके कॉलेज में मार्कशीट मिलने की आपकी ज़्यादा से ज़्यादा उम्मीद है। मतलब यह है कि जब आपका स्क्रूटनी और रिवॉल्यूशन फॉर्म का आपका जो रिजल्ट आ जाएगा, उसके बाद ही आपके कॉलेज में मार्कशीट आपकी भेज दी जाएंगी और आपको कॉलेज द्वारा वो मार्कशीट मिल जाएंगी। और मार्कशीट के बाद आप अपने हॉस्पिटल ट्रेनिंग की सहायता से रजिस्ट्रेशन करा सकते हो। तो दोस्तों, आप टेंशन न लें, जल्दी आपके कॉलेज में आपको मार्कशीट प्रोवाइड करा दी जाएंगी। Then इसके बाद आप अपना फार्मासिस्ट का रजिस्ट्रेशन करा सकते हो। और दोस्तों, आपको बता दूं कि अब जो है फार्मासिस्ट का रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन मोड में कर दिया है। दोस्तों, कैसी लगी वीडियो कमेंट करके जरूर बताना और फार्मेसी की तमाम जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल Adl Pharmacy को सब्सक्राइब भी कर लेना।